Hello friends, welcome to SmritaEnglishacademy. So friends, शुरू करते हैं आज का video. ठीक है, तो हमारा पहला सेंटेंस है, क्या तुम घर आते वक्त दूध ला सकते हो। इसको हम तीन तरीके से पढ़ेंगे। ठीक है, इसको हम कैसे कह सकते हैं, इसको हम तीन तरीके पढ़ेंगे। तो यहाँ पे पहला फ्रेजल वर्ब का यूज किया है pick up. Okay, can you pick up some milk on your way home. क्या तुम घर आते वक्त दूध ला सकते हो। Can you pick up some milk on your way home. So friends, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें। ओके, तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। ओके, सो अपना दूसरा तरीका है could you please buy some milk on your way home. यहाँ पे हमने फ्रेजल वर्ब का यूज़ नहीं किया है, तो आप इस तरीके से बोल सकते हो अगर नहीं करना चाहते तो। Okay, would you be able to get milk on your way home. ये तीसरा तरीका है, हम इस तरीके से भी बोल सकते हैं। ठीक है, would you be able to get milk on your way home. क्या तुम घर आते वक्त दूध ला सकते हो। ओके, अब नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, जब तुम कम से कम घर आओ। ठीक है, जब तुम काम से घर आओ, when you come home from work. कम नहीं, यहाँ पे काम होना चाहिए। Okay, when you come home from work, जब तुम काम से घर आओ। ठीक है, when you are on your way home, ये दूसरा तरीका है। इसके भी हम दो तीन तरीके देखेंगे कि कैसे बोल सकते हैं। हम एक ही सेंटेंस को हम दो तीन तरीके से बोल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, when you come home from work, when you are on your way home, जब तुम काम से घर आओ। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, अगर तुम्हें रास्ते में दुकान दिखे, if you see a shop on the way. वो कह रही है अगर रास्ते में तुम्हें दुकान दिखे, if you see a shop on the way. Okay, पहले उसने पूछा कि जब तुम काम से घर आओ, उसके बाद वो बोल रही है कि अगर तुम्हें रास्ते में दुकान दिखे, if you see a shop on the way. इसको दूसरे तरीके से कैसे बोलेंगे, if you come across shop on the way, if you come across a shop on the way. ठीक है, अगर रास्ते में तुम्हें, अगर तुम्हें रास्ते में दुकान दिखे। ओके, आगे वो बोल रही है प्लीज़ थोड़ा सा दूध ले आना, प्लीज़ ब्रिंग सम मिल्क। अगर रास्ते में तुम्हें दुकान दुखे दिखे तो प्लीज़ थोड़ा सा दूध ले आना, प्लीज़ ब्रिंग सम मिल्क। ठीक है, और इसको आप दूसरे तरीके से कह सकते हैं please pick up some milk. Phrasal verb को यूज करके please pick up some milk. अगर रास्ते में तुमको दुकान दिखे please pick up some milk या फिर प्लीज़ ब्रिंग सम मिल्क, दोनों तरीके ही सही हैं। घर पर ख़त्म हो गया है, ओके, वर आउट एट होम, घर पर ख़त्म हो गया है, या फिर हम रन आउट भी कह सकते हैं। Okay, we have run out of milk at home, we have run out of milk at home, घर पर दूध ख़त्म हो गया है, बिल्कुल भी दूध नहीं बचा, हमारे पास ख़त्म हो गया है। There's no more milk left, we have run out. There's no more milk left, we have run out. उम्मीद करती हूँ मैंने अपनी बात तुम तक पहुँचा दी होगी। I hope I was able to get my point across. ठीक है, I hope I was able to get my point across. उम्मीद करती हूँ मतलब I hope मैंने अपनी बात तुम तक पहुँचा दी होगी। I was able to get my point across. उम्मीद करती हूँ तुम मेरी बात समझ गए होगी। Hopefully my words were clear to you. ठीक है, hopefully words my words were clear to you, कि उम्मीद करती हूँ तुम मेरी बात समझ गए होगी। कई तरीके हैं बोलने के, फ्रेजल वर्ब के साथ भी, विदाउट फ्रेजल वर्ब के साथ भी, तो आप हर तरीके के वर्ड यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है अपना, मुझे अब फ़ोन रखना है। ठीक है, मेरी बैटरी ख़त्म होने वाली है, उसने बोल दिया जो भी बोला तो उसको बोले कि अब मुझे फ़ोन रखना है। फ़ोन रखने के लिए हम यूज़ करेंगे हैंग अप का। ठीक है, I have to hang up now, my battery is about to die. About to die मतलब मेरी बैटरी जो है अब ख़त्म होने वाली है। I have to hang up now, my battery is about to die. अब मुझे फ़ोन रखना है, मेरी बैटरी डाई होने वाली है, ख़त्म होने वाली है। तुम तो ऐसे बात कर रहे हो जैसे हम एक दूसरे को बहुत लंबे समय से जानते हो। ठीक है, you are talking as if we have known each other for a long time. तुम तो ऐसे बात कर रहे हो जैसे हम एक दूसरे को लंबे टाइम से जानते हों। दो दिन पहले तक तो मुझे उसका नाम भी नहीं पता। I didn't even know His name till two days ago. I didn't even know his name till two days ago. कि ये बोल रहा है कि मुझे दो दिन पहले तो उसका नाम भी नहीं पता था और तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे हम एक दूसरे को लंबे टाइम से जानते हैं। यह सफ़ेद कोट तुम पर बहुत अच्छा लगेगा। This white coat will look very nice on you. This white coat will look very nice on you. ये सफ़ेद कोट तुम पर बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, चलो वो कोट पहन लो। Okay, come on put that coat on. Come on put that coat on. पहनने के लिए यूज किया है पुट that का। क्लास के बाद हम सब मूवी के लिए जा रहे हैं। After class we all are going for a movie. Class के बाद मतलब आफ्टर क्लास हम सब मूवी के लिए जा रहे हैं। We all are going for a movie. ठीक है, अगर तुम भी साथ आ सको तो बहुत बढ़िया रहेगा। It would be great, it would be great if you could come along with.